नमस्कार दोस्तों, देश में कहीं भी विवाद हो, कोई घटना घटे और राजनीतिक पार्टी के नेताओं के कान पसीजने लगते हैं कि किस तरह से उस मुद्दे को राजनीतिक हवा दी जाए। और कुछ ऐसा ही हाल है congress नेता भूपेंद्र हुड्डा और भारतीय कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह का। दोनों काफी टेंशन में हैं और एक दूसरे को लेकर बयानों के तीर चलाने में कोई कोर कसर नहीं बाकी रख रहे, जिसके चलते महिला पहलवानों का मुद्दा और विवादित हो चुका है, जबकि ये मामला कोर्ट में है। अब बृजभूषण सिंह ने इस विवाद की तुलना महाभारत के समय द्रौपदी के साथ हुए अन्याय से की है। पहले सुनिए बृजभूषण सिंह का ये बयान।
जब घटनाएं घटती हैं तो दिमाग चलता है। अब महाभारत के समय द्रौपदी को दांव पर रख करके जुआ खेला गया था और हार गए, पांडव हार गए। देश अभी भी इस बात के लिए पांडवों को माफ नहीं किया। वैसे जो दांव हमारी बहन बेटियों के सम्मान को दांव पर लगा करके हुड्डा फैमिली ने खेला है, इस बात को भी आने वाला कल माफ नहीं करेगा और इस बात के हमेशा गुनाहगार वो रहेंगे।
महिला पहलवानों का यह मामला अब राजनीतिक रंग ले चुका है और इस पूरे मामले की लड़ाई भूपेंद्र हुड्डा वर्सेस बृजभूषण सिंह के बीच की तू-तू मैं-मैं में हो गई है। भूपेंद्र हुड्डा congress के वरिष्ठ नेता हैं, जो कि महिला पहलवानों द्वारा किए जाते रहे प्रदर्शन के प्रमुख नेता माने जाते रहे हैं। उनके अलावा उनके रिश्तेदार जितेंद्र हुड्डा और प्रियंका गांधी भी इस प्रदर्शन में सक्रिय रूप से शामिल हुए थे। हालांकि यह साफ है कि प्रदर्शन के अधिकांश मोर्चे पर भूपेंद्र हुड्डा और उनके परिवार का ही दबदबा रहा है। दूसरी तरफ बृजभूषण शरण सिंह हैं, जो कि भारतीय कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं और उन पर आरोपों के कारण ही उन्हें इस कुर्सी को छोड़ना पड़ा था। अभी भी उन पर कई गंभीर आरोप हैं। इन आरोपों में विशेष रूप से महिला खिलाड़ियों के सम्मान और उनके अधिकारों को लेकर की गई कथित अनुशासनहीनता शामिल है। सिंह पर आरोप है कि उन्होंने महिलाओं की गरिमा को दांव पर लगाया और खेल के नियमों का उल्लंघन किया। इस विवाद ने congress और भाजपा के बीच राजनीति में एक नया मोर्चा खोल दिया है। पूरे मामले की जांच फिलहाल अदालत में चल रही है और बृजभूषण सिंह के खिलाफ कई मामले दर्ज हैं, जैसा कि हमने पहले बताया है। राजनीतिक आरोपों के अलावा बृजभूषण सिंह ने भी आरोप लगाया है कि यह पूरी घटना राजनीतिक साजिश का हिस्सा है और उनकी छवि को धूमिल करने के प्रयास किए जा रहे हैं। बृजभूषण सिंह ने यह भी दावा किया है कि congress सरकार के समय भी उनके खिलाफ कई मामले उठे थे और उनके परिवार को हमेशा congress के दबाव का सामना करना पड़ा। उन्होंने यह भी कहा कि congress की पूर्व सरकारों में भी उनके खिलाफ षड्यंत्र रचे गए थे।
क्योंकि हमको जो बोलना था, आरोप लगा था, तब हमने बोल दिया था ये षड्यंत्र congress का है, ये षड्यंत्र दीपेंद्र हुड्डा का है, ये षड्यंत्र भूपेंद्र हुड्डा का है।
मैंने बोल दिया था, आज देश बोल रहा है, अब हमको बोलने की क्या जरूरत है, अब तो देश बोल रहा है।
ये सभी को पता है कि महिला पहलवानों का मुद्दा हरियाणा के जाट वोटर्स के बीच बहुत प्रभाव रखता है। हरियाणा में जाट समुदाय की महिलाओं की सुरक्षा और सम्मान को लेकर परंपरागत तौर पर देखा जाए तो बहुत ही सपोर्टिव सोच रही है। महिला पहलवानों के मुद्दे ने इस संवेदनशीलता को और भी अधिक बढ़ा दिया है। जाट समुदाय की सामाजिक संरचना और महिलाओं की स्थिति पर इस मुद्दे ने व्यापक चर्चा को बल दिया और जिससे उनकी राजनीतिक प्राथमिकताएं भी प्रभावित हो सकती हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा की राजनीति में कद्दावर नेता हैं, congress से हैं और जाट समुदाय से आते हैं और वे महिला पहलवानों के मुद्दे पर भाजपा पर काफी हमलावर भी रहे हैं। दूसरी बात कि congress ने इस मुद्दे को अपने राजनीतिक एजेंडे में प्रमुखता से शामिल भी किया है और सबसे बड़ी बात कि महिला पहलवान विनेश फोगाट congress में शामिल भी हो चुकी हैं। इसका मतलब साफ है कि congress जाट वोटरों के बीच समर्थन प्राप्त करने के लिए इस मुद्दे का उपयोग चुनाव में जमकर करेगी, ताकि जाट वोटरों के बीच पार्टी का समर्थन बढ़े तो इसका असर जाट समुदाय की भावनाओं पर पड़ना तय है। खासतौर पर congress की रणनीति से ये साफ पता चल रहा है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें bjp नेता बृजभूषण शरण सिंह की, तो उनकी विवादास्पद टिप्पणियों ने पार्टी को काफी नुकसान पहुंचाया है और हरियाणा चुनाव में भी इसका साफ असर देखने को मिलेगा, यह भी तय है। बृजभूषण पहले भी टिप्पणियां करते रहे और विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया के congress में शामिल होने के बाद से ही सिंह पर लगातार टिप्पणी का आरोप भी है। साथ ही उन्होंने महिला पहलवानों के आंदोलन को congress का आंदोलन भी बताया था। बृजभूषण ऐसे बयान तब दे रहे हैं जब हरियाणा में चुनाव होने वाले हैं। सुनिए क्या कहते हैं बृजभूषण शरण सिंह।
वो कनेक्शन तो दिखाई पड़ा, जंतर मंतर पर दिखाई पड़ा। अब हम बार बार नाम लें, उसमें तो सब शामिल थे ना, लेकिन उसको लीड कौन कर रहा था? लीड तो भूपेंद्र हुड्डा कर रहे थे, दीपेंद्र हुड्डा कर रहे थे, प्रियंका जी आई थी। अब प्रियंका से बड़ा नाम तो और है नहीं कोई देश में, मतलब congress का एक बड़ा नाम है। और आज जो घटनाक्रम, जो सीक्वेंस मिल रहे हैं वो congress के खिलाफ जा रहे हैं।
जब pm modi विनेश के खेल से बाहर हो जाने के बाद भी ये कहते हैं कि विनेश फोगाट हमारे लिए गर्व हैं, वह पहली ऐसी भारतीय जो कुश्ती के फाइनल में पहुंची हैं, तो वे किसी पार्टी की तरफ से नहीं बोलते या बृजभूषण शरण सिंह की तरह बधाई देने से खिलाड़ियों को इनकार नहीं करते, बल्कि वे बड़ा दिल दिखाते हुए बतौर देश के पीएम देश के खिलाड़ी का उत्साहवर्धन करते हैं। बृजभूषण सिंह देश का नाम रोशन करने वाली एक खिलाड़ी को बधाई संदेश देने में भी चूक जाते हैं। ये दूसरा पहलू है देखा जाए bjp का तो। और क्या उन्हें इस समय बड़ा दिल नहीं दिखाना चाहिए था। ये भी लोगों के बीच में कहा जाए तो बातें ये तैर रही हैं।
कि क्या सियासी सफर के लिए शुभकामनाएं, क्योंकि चाहे सत्ता पक्ष हो या विरोधी पक्ष हो, सियासी सफर के लिए शुभकामनाएं जरूर देता है। आप देंगे विनेश फोगाट को?
हम नहीं देंगे होंगे।
बृजभूषण सिंह के इस बड़बोलेपन के कारण कहा तो यहाँ तक जा रहा है कि बृजभूषण को bjp आलाकमान की तरफ से सख्त निर्देश दिया गया है कि वे विनेश और बजरंग पर किसी भी तरह की टिप्पणी न करें। पीएम का ये मैसेज कहीं ना कहीं बृजभूषण के लिए सख्त संदेश की तरह है कि आप कंट्रोल कीजिए और पार्टी की छवि को खराब मत कीजिए, और वो भी चुनाव के समय। हालांकि बृजभूषण सिंह एक प्रभावशाली नेता हैं और उनका राजनीतिक प्रभाव क्षेत्रीय राजनीति में महत्वपूर्ण है और ये मोदी सरकार को भी पता है। यही कारण है कि उनके खिलाफ पार्टी के आलाकमान भी खुलकर आगे नहीं आ रहे, क्योंकि उसे पता है कि अगर बृजभूषण की हरियाणा में सक्रियता पार्टी के लिए काफ़ी लाभदायक होती है तो उसके लिए फायदेमंद ही होगी। दूसरी तरफ बृजभूषण के समर्थक चुनाव मैदान में एक संगठनात्मक ढांचा तैयार कर सकते हैं। बृजभूषण की लोकप्रियता उनके समर्थकों के बीच काफ़ी है और इस आधार पर वे विभिन्न जातीय और सामाजिक समूहों के वोट बैंक को प्रभावित भी कर सकते हैं। यह हरियाणा के चुनावी माहौल में एक बड़ा मसला है जिसे bjp समझती है। दूसरी बात कि बृजभूषण सिंह के राजनीतिक संबंध स्ट्रांग भी हैं और उन्हें चुनावी गठबंधन का अच्छा अनुभव भी है। अगर bjp को हरियाणा में चुनावी गठबंधन या समर्थन की जरूरत पड़ती है, खासतौर पर चुनावी रिजल्ट के बाद, तो इसमें वो बड़ी भूमिका अदा कर सकते हैं। हरियाणा में 5 अक्टूबर को चुनाव है। तय मानिए एक तरफ bjp है जहां बृजभूषण शरण सिंह की राजनीतिक परिपक्वता, जमीनी नेता होने, क्षेत्र में पैठ का उसे फायदा मिल सकता है, तो दूसरी तरफ हरियाणा विधानसभा चुनाव में महिला पहलवानों को मुद्दा बनाकर congress चाहेगी कि उसे इसका फायदा मिले। मतलब भूपेंद्र हुड्डा और बृजभूषण शरण सिंह के बीच यह विवाद अब एक बड़ी राजनीतिक और कानूनी लड़ाई में बदल चुका है। यह विवाद केवल व्यक्तिगत आरोप प्रत्यारोप तक सीमित नहीं है, बल्कि इसमें खेल, राजनीति और सामाजिक सम्मान की बड़ी बातें भी शामिल हैं। अब देखना ये होगा कि हरियाणा चुनाव में यह मुद्दा कितना bjp के लिए फायदेमंद है और कितना congress के लिए फायदेमंद हो सकता है। आप इस पूरे मुद्दे पर क्या राय रखते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। तो अभी तक के लिए बस इतना ही। बने रहे cliq india के साथ और मुझे दीजिए इजाज़त। शुक्रिया।